नमस्कार दोस्तों, चलिए Blogger शुरू करते हैं। Blogger की ये पहली वीडियो है। ऐसी बहुत सारी वीडियो लास्ट तक आएंगी, जहां तक हो सकेगा सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन या उसके आगे कोई नया चीज़ आता रहेगा तो हम उसको चर्चा करेंगे। और प्लीज़ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Digital Bharat को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि डेली Blogger से संबंधित, वर्डप्रेस से संबंधित, प्रेस्टाशॉप से संबंधित, एसईओ से संबंधित, यूट्यूब से संबंधित बहुत सारी वीडियोज़ आने वाली हैं। तो आप इस को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। और चलिए शुरू करते हैं आज Blogger की पहली वीडियो। तो चलिए Blogger शुरू किया जाए। Blogger आपको पता है कि ये गूगल का एक प्रोडक्ट है। अब देखिए, पेन दिया जाए। देखिए Blogger को क्रिएट कैसे किया जाता है। गूगल के हवाले से यह गूगल का प्रोडक्ट है। आपको जाना है Blogger डॉट कॉम पे और वहाँ पे एक डोमेन नेम चूज़ करना है। अभी हम विस्तार से चर्चा करेंगे डोमेन नेम के बारे में, किसको कैसे सेलेक्ट करते हैं। दूसरी चीज़, हमें टेम्पलेट के बारे में पढ़ना है और टेम्पलेट के बाद हम हमारा ब्लॉग क्रिएट हो जाएगा और हम पोस्टिंग करना शुरू कर देंगे, अपने पोस्ट को करना शुरू कर देंगे। उसके बाद हम होम पेज को कैसे एक बेहतर ढंग से बनाएं कि ये बहुत अच्छा लगे, आँखों को, आँखों में कोई परेशानी ना हो। बहुत से ऐसे कंटेंट होते हैं जो आँखों में चुभते हैं, इसको ऐसे बनाना है कि जो फ्रेंडली हो। और हम अपने पेज और पोस्ट के बारे में बहुत अच्छे तरीके से विस्तार में चर्चा करेंगे। उसके बाद पेज नेविगेशन के बारे में कस्टमाइज करेंगे अपने टेम्पलेट या थीम को, और गैजेट्स के बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे दोस्तों, उसके बारे में चर्चा करते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं इंटरनेट पे Blogger. जैसे दोस्तों पता है कि ये एक गूगल का प्रोडक्ट है। चलो भैया खोलते हैं Blogger. Blogger पे मेरा एक ब्लॉग है, इसको हमने ट्यूटोरियल के लिहाज से बनाया है। और अगर आपने हमारा पुराना वीडियोस देखा है एफिलिएट प्रोग्राम का, तो उसमें आपको पता होगा कि हमने ऐड इसी पे डिस्प्ले करके दिखाया था। तो ये देखिए, ये इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के नाम से एक ब्लॉग है। ये देखिए information technology, information technology skill के नाम से है। और ये ब्लॉग दिखता कैसे, ये देखिए एकदम दोस्तों, इस ब्लॉग को देख के आप सोचेंगे अरे ये तो एक वेबसाइट है। बिल्कुल दोस्तों, ये वेबसाइट का हूबहू वही एक रूप ही है। तो चलिए दोस्तों, इसको देखते हैं कैसे क्रिएट किया जाए, और लास्ट तक हम आपको बताएंगे कि अगर आप पे ट्रैफिक आ रही तो आप अर्निंग कैसे करेंगे। जैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे आप गूगल एडसेंस का ऐड देंगे, जो हमने पूरा पिछली वीडियो में बताया था।
इसको क्या हमने ये क्रिएट कर लिया कि यहाँ पे गूगल एडसेंस नहीं लगा का ऐड लगा सकते हैं? नहीं दोस्तों, इसके लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। आपके व्यूअर कम से कम एक हज़ार व्यूअर, पाँच सौ तो यूनिक व्यूअर लगभग डेली होने चाहिए, तभी आप इस सब का फ़ायदा और आपका पैसा भी तभी लगेगा कि हाँ कुछ आ रहा। अब चलिए दोस्तों, ये सारी चीज़ें हो गई। इसको पेज कहते हैं, इसको पोस्ट कहते हैं। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग धीरे धीरे से चर्चा करते रहेंगे कैसे है। तो चलिए शुरू किया जाए। यहाँ पे जा कर के आपको एक न्यू ब्लॉग पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा ये, अब इसको कंप्लीट करना है आपको। दोस्तों टाइटल नहीं, सबसे पहले आपको डोमेन नेम चूज़ करना पड़ेगा। अब ये डोमेन नेम क्या होता है, चलिए चर्चा कर लेते हैं। डोमेन नेम क्या होता है। डोमेन नेम, जैसे इसका डोमेन नेम है I tech skill dot blogspot dot in. Dot blogspot dot in ये ऑटोमेटिकली गूगल द्वारा दिया जाएगा। आपको चूज़ करना है बस इतना सा। इसके अलावा आप ऐसा नहीं कि आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं, नहीं, ये डॉट ब्लॉगस्पॉट आएगा। तो अगर आपको बदलना हो बाद में तो बदल सकते हैं, लेकिन वो आपको परचेज करना पड़ेगा। अन्य वीडियो में हम बताएंगे इसको। चलिए अब दोस्तों यहाँ पे कुछ X Y Z A B C D कुछ भी डाल के आप कर सकते हैं, लेकिन ये सही नहीं तरीका है। आपको अगर ट्रैफिक लानी है, आप एक अच्छे blogger बनना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप पूरे कंप्लीटली आप सोच लीजिए आपको करना क्या है, किस चीज़ पे ब्लॉग लिखना है, किस चीज़ आपका सब्जेक्ट कौन है, आपकी उस पे उसमें दिलचस्पी है कि नहीं, आप उसमें कितना बेहतर कर सकते हैं। आप अपनी बेस्ट नॉलेज फुल जितनी भी आपके पास ताकत हो झोंक दीजिए। आप एकदम पूरे तरीके से एक्सपर्ट नहीं, लेकिन तब भी आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए जिस सब्जेक्ट को उठाए आप। अब ऐसा नहीं कि आपने टेक्नोलॉजी पे एक कोई सब्जेक्ट उठा लिया और आपको टेक्नोलॉजी के बारे में पता नहीं, या आपने किसी स्वास्थ्य के बारे में या हेल्थ के बारे में, हेल्थ इशू के बारे में कोई टॉपिक उठाया, आपको पता ही नहीं हेल्थ इशू क्या होता है। तो ऐसा जिसमें आप रेगुलर कर सके और जो आपके यूजर हों, जो आपको आए कमेंट करे, आपसे संपर्क करे, तो आपको आप उसका आंसर दे सके, उनको सेटिस्फाई कर सकते कर सके, ये इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों मेरा सुझाव ये है कि पहले आप सोच लें आपको किस सब्जेक्ट पे ब्लॉग बनाना है। ये मैंने मान लिया कि आपने सब्जेक्ट चूज़ कर लिया।
और ये मान लिया कि आपको इसमें बेहतर नॉलेज है। चलिए अब हम एक ब्लॉग को सफलता तक ले चलते हैं कि कैसे हम एक सफल blogger हो। शुरुआत करते हैं। जैसे हम अपना टॉपिक कोई चूज़ करें तो चलिए हम यहाँ पे शुरू करते हैं किसके बारे में। एक हम कोई मोबाइल उठाते हैं और उसका उसकी ब्लॉगिंग करना शुरू करते हैं। जैसे हमने एक सैमसंग मोबाइल उठाया, मैं भी एक न्यूअर blogger हूँ। अब मैं ये मानूँगा कि अगर जब मैंने सैमसंग मोबाइल का टॉपिक उठाया है तो मुझे सैमसंग मोबाइल की पूरी जानकारी है, पूरी नहीं लगभग कंप्लीट नॉलेज है। जो नए वर्तमान में जितने हैंडसेट हैं, गैजेट्स हैं, सारे चीज़ों के बारे में हमें पता है। आने वाली चीज़ों के बारे में भी मुझे एडवांस में नॉलेज है और मैं ये मान के चल रहा हूँ और इसलिए मैं एक सैमसंग पे ब्लॉग लिखने चल रहा हूँ, सैमसंग मोबाइल पे। चलिए अब एक्स वाई जेड दोस्तों क्यों नहीं ढूंढ सकते, क्योंकि जैसे अभी हमने एक ले लिया, चलिए ये क्या हुआ, हमने एक दोस्तों ले लिया, जैसे ये है, इसको कौन सर्च करेगा। मैंने चूज़ कर लिया कोई ऐसा ऐसा टॉपिक जिस पे लोग सर्च ही नहीं कर सकते। आप ऐसे टॉपिक को सर्च करिए कि जो ट्रेंड में हो, जिसको लोग ज़्यादा पसंद करते हैं और उसकी एक्सपायरी ना हो। दोस्तों ये इम्पोर्टेंट है। एक्सपायरेशन का मतलब ये है कि जैसे स्वास्थ्य का उठाते हैं आप, आप टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ ऐसे क्षेत्र हैं वो एक्सपायर नहीं होते, वो हमेशा काम के लेते हैं। अभी आपने न्यूज़ का ले लिया तो न्यूज़ अक्सर दोस्तों वो पुरानी हो जाती है, फिर उसको लोग सर्च करना बंद कर देते हैं। तो ऐसे टॉपिक को मत चूज़ करना। और देखिए इसमें जैसे हर कोई सम जैसे सैमसंग डालता है, सैमसंग मोबाइल पे तमाम ब्रांड आ रहे हैं, ये ख़त्म होने वाली चीज़ नहीं है, एक से एक चीज़ नहीं आती रहती है, तो इसको आप चूज़ कर सकते हैं। तो और ये देखिए यहाँ पे देख लीजिए कि आप कैसे सर्च को, जैसे हम कोई एक प्रोडक्ट डालें तो देखिए बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं, क्योंकि गूगल में ऐसी चीज़ें उपलब्ध हैं, तो हम इसी को टारगेट करेंगे। और जैसे हमें हेल्थ इशू पे लेना है, हेल्थ टिप्स के बारे में लेना है तो देखिए अब हेल्थ टिप्स, हेल्थ इंश्योरेंस, ये सब में आपको एक वो देना है। अब हेल्थ नॉलेज के बारे में देखिए यहाँ पे आ गया, तो इनसे संबंधित ही आपको टॉपिक उठाने हैं। तो ऐसे आप लोग सर्च करिए पहले। ये हमने काम किया। दोस्तों अगर आपने एक बेहतरीन टॉपिक चूज़ कर लिया, डोमेन नेम सिलेक्शन में आप कमाल कर गए, आपको सफलता मिल गई और वो बेहतरीन ढंग से काम करने लगा, तो समझ लीजिए blogger की आधे से ज़्यादा ज़्यादा की समस्या आपने सॉल्व कर ली तुरंत। क्योंकि सबसे पहली गलती लोग डोमेन नेम चूज़ करने में गलती कर देते हैं। तो आप ऐसा करिए जिसको गूगल में लोग सर्च कर रहे हों। अब चलिए यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं कि सैमसंग मोबाइल से संबंधित है। अब दोस्तों ये देखिए dot blogspot dot com खुद आया। अब हम चूज़ करते हैं और ये चेक करेगा कि ये एड्रेस आपको मिल सकता है कि नहीं। ये बता रहा है कि ये हम आपको नहीं दे सकते क्योंकि इसका ऑलरेडी किसी ने रजिस्टर्ड कर लिया होगा या सुरक्षित है। अब मोबाइल्स हमने डाला, नहीं है। अब देखा दोस्तों, आप जो चाहेंगे वो नहीं मिल सकता। अब यहाँ ऐसे ही आपको एक बेहतरीन नाम चूज़ करना है कि आप कैसे एक सफल हों इसमें। तो सैमसंग, हम सैमसंग गैजेट्स के बारे में चर्चा, गैजेट के बारे में चर्चा कर रहे हैं। देखिए ये भी नहीं है। गैजेट्स के बारे में अगर लिखते हैं तो ये भी नहीं है। चलिए दोस्तों, अब हम आशा करते हैं कि आपने इस पे सोच लिया और आप, आप एक डोमेन नेम चूज़ कर लेंगे। हमने भी अपना एक डोमेन नेम चूज़ करने के लिए प्लान बना लिया है और हम यहाँ पे blogger के बारे में बता रहे हैं, तो हम blogger के ही बारे में एक डोमेन नेम चूज़ कर लेते हैं, blogger क्लास, और ये देखते हैं है कि नहीं है, और ये है दोस्तों। और अब हम यहाँ पे टाइटल इसी से संबंधित डालेंगे। अब यहाँ पे blogger क्लासेस, और बस इतना ही कर लीजिए। और अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे नीचे आया है टेम्पलेट। अब यहाँ पे simple, dynamic, awesome, water maker, ethereal और ये सारी चीज़ें हैं। आपको मेरा सुझाव है कि पहले आप सिंपल करिए और इसको चूज़ कर लीजिए, बाद में आप बदल भी सकते हैं। और जैसे ही क्रिएट का ऑप्शन दबाएंगे, क्रिएट ब्लॉग का, आपका ब्लॉग क्रिएट हो जाएगा। ये देखिए blogger क्रिएट होना, ब्लॉग क्रिएट होना शुरू हो गया। थोड़ा वेट करिए, आपका ब्लॉग रीसेट हो गया और अब पोस्ट करने के लिए तैयार हो गया है। अब तक यहाँ पे हमारे पास एक था, अब यहाँ पे आप देखेंगे कि दो दो हो गए हैं। ये देखिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इसको अभी अभी हमने बनाया। अब ये देखिए सारी चीज़ें तैयार हो गई। अब दोस्तों आप इसको ध्यान से देखिए, ये पोस्ट का है, ये स्टेटस का है। यहाँ से आप ट्रैक कर सकते हैं कि आप पे कितने व्यूअर आ रहे हैं, कितने व्यूअर नहीं आ रहे हैं। ये सारी चीज़ें हैं। और ये सेटिंग है, ये टेम्पलेट है, ये लेआउट है और ये पेज है और कैंपेनिंग है, हेल्प है, रीडिंग है। इन सारी चीज़ों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आपको इस वीडियो में इतना ही, इसके बाद हम चर्चा करना शुरू करेंगे। चलिए देख लेते हैं ये दिखता कैसे है। एक शकल तो इसकी एक झलक देखिए, ये दोस्तों मिल गया है blogger क्लासेस फॉर यू। अब इसको हम लोग बेहतरीन ढंग से डिज़ाइन करेंगे और इसको हम गूगल एडसेंस तक लेते लेके जाएंगे और गूगल में आप खुद गूगल पे ये डोमेन नेम डाल के देखिएगा कि फिर इसमें क्या चीज़ आई है और ख़ुद जान पाएंगे। नहीं, अच्छा ब्लॉगिंग बनने के लिए ये सारे टिप्स जो मैं बता रहा हूँ ये सारी की सारी ज़रूरी है। तो ज़रूर इस चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर ज़रूर करिए। Thank you. अब दूसरी वीडियो में फिर से हम आपको बताएंगे इसके बारे में कि पोस्ट और पेजेस के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।